तो चलिए दोस्तों फिर शुरू करते हैं यहाँ पर आज का बीटीएसटी। पहले एज यूजुअल जो डेली आप लोगों को टाइम पे मिल जाता है वो है आपका आपका अपना बीटीएसटी। तो मेक श्योर कि पहले वीडियो को यहाँ पे लाइक जरूर कर देना एंड चैनल को पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि 2:30 से पहले आप लोगों को यहाँ पे बीटीएसटी मिल जाता है। अब ये है कि आज हमारा जो व्यू था कल का वो थोड़ा सा स्लाइड गलत गया, टोटली एक्सेप्टेबल है। तो market हमें यही चीज़ सिखाता है कि हम हंड्रेड परसेंट कभी भी सही नहीं हो सकते। पर लेकिन अगर आप लोगों को बोलोगे सर बीटीएसटी में लॉस हो गया पर अब क्या करें, अब ये देखो मैंने आप लोगों को एक तो हर एक जगह मैं आप लोगों को एकदम प्रॉपर गाइड करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे मॉर्निंग में ऑडियो क्या था कि भाई अगर जो लोग लेके भी गए हैं क्वांटिटी तो कम रखना और कोई दिक्कत नहीं, हम यहाँ पर कवर कर लेंगे, कोई बात नहीं, चलो ठीक है, बोला कोई बात नहीं सर छोटा सा लॉस हो गया क्योंकि 110 118 की चीज़ थी, 94 पे खुली तो ऑल राइट है। उसके बाद हमने यहाँ पे कॉल लिया, लेकिन अगर उसके बाद यहाँ पे देखोगे कि भाई जब market गिर रहा था ऐसे ट्रेंडी पे, और आप ये देखोगे यही सेम पैटर्न जब इस पर्टिकुलर पॉइंट पे ये ग्रीन कैंडल बन रही थी, भाई यहाँ पे था कि भाई market यहाँ पे डाउन साइड की तरफ है, हम लोग नीचे तक का यहाँ पे टारगेट लेंगे। एंड उसके बाद अब मुझे यहाँ पे आप लोगों को बताने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है कि उसके बाद यहाँ पे market का क्या हाल हुआ। तो ये जो चीज़ होती है ये चीज़ आप लोगों को आनी चाहिए एंड आप लोगों को आएगी, धीरे धीरे आएगी जब आप सीखोगे। तो डेली बीटीएसटी कैसे, क्या माइंडसेट, कैसे सिनेरियोज रहते हैं, वो कैसे कैलकुलेट करके मैं यहाँ पे आप लोगों को बता देता हूँ। ये चीज़ आपको रोज़ सीखनी है और नोट डाउन करनी है। तो उसके लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, वीडियो को लाइक कर दो and let's target 49 subscriber from this video. अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि market, यार market बहुत ज़्यादा ओवरसोल्ड हो चुका है और ये इसमें कोई नो डाउट नहीं है क्योंकि market बहुत ज़्यादा गिर चुका है। तो market क्या है, कहीं पे भी एक पुल बैक दे सकता है अभी भी, लेकिन अभी भी मैं यहाँ पे क्या कॉल साइड लेके जाऊंगा, नहीं लेके जाऊंगा। आप पूछोगे क्यों लेके नहीं जाओगे सर, शायद आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, लेकिन अब मैं आपको सिनेरियो सिखाता हूँ क्योंकि सिखाना जरूरी है। यूएस पे आपको नजर रखनी पड़ेगी। आज यूएस के जीडीपी के आने, क्या आने हैं, डेटा आने हैं। तो जीडीपी अगर अच्छी नहीं आई तो वहां से क्या होगा कि जो उधर का फेड मीट है, फेड मीट में क्या होगा, रेट हाइक होगा। और अगर रेट हाइक हो गया तो इसका मतलब क्या है, उधर की महंगाई कंट्रोल में नहीं होगी और जिसकी वजह से market में और प्रेशर आएगा और आपको बैंकिंग में और ज़्यादा प्रेशर दिखने मिल सकता है। तो ये डाउनफॉल कंटिन्यू भी हो सकता है। नो डाउट कि मार्टर, market जो है ओवरसोल्ड जोन हो चुका है, लेकिन ये देखो ये जो चीज़ें हैं अब इसको ध्यान में रखते हैं। अब जीडीपी डेटा कैसे आएंगे वो हमें भी नहीं पता। तो इस करंट सिनेरियो में क्या होता है, ऐसे सिनेरियो में बीटीएसटी को नहीं लिया जाता, एटलीस्ट किस में नहीं लिया जाता, इंडेक्स में नहीं लिया जाता। हम किस में लेंगे, हम stocks में लेंगे। तो stocks में अगर हम लेंगे तो क्या कहां पर होगा, इन दी एंड आप लोगों को Telegram पे अपडेट दूंगा क्योंकि वहां पे market क्लोज होने में अभी भी वक्त है। तो I hope आप लोगों को ये चीज समझ में आ रही होगी। इधर इस करंट सिनेरियो में आज के दिन पे कहां पर क्लोजिंग आ रही है, कहां पे क्या आ रहा है, कोई मैटर नहीं करता क्योंकि रात को इंपॉर्टेंट इवेंट है वो ज़्यादा मैटर करता है। I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ रही होगी। सो बीटीएसटी में आज इंडेक्स को अवॉइड करो, ठीक है। अगर यहाँ पे market को ज़्यादा ज़्यादा बहुत अच्छी क्लोजिंग दे देता है, 8900 के ऊपर आता है, कोई पॉजिटिव साइन दिखाता है, तो हम वहाँ पे लेंगे, और एल्स हम वहाँ पे market को अवॉइड करने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे डेटास आने वाले हैं। तो I hope आप लोगों ने आज क्या सीखा इस पर्टिकुलर वीडियो में। मेरे को पता है काफ़ी लोग बोलेंगे सर बीटीएसटी तो दिया ही नहीं, क्योंकि यही चीज़ होती है कि बीटीएसटी एक कला होती है, आपका इंपॉर्टेंट पैसा आपका है, बचा के रखिए। ये था मेरा एनालिसिस। I hope किसी को ये चीज़ लर्निंग में अच्छी लगी होगी। क्या सीखा मुझे नीचे कमेंट पे बता देना। लेकिन आज इंडेक्स को टच मत करो क्योंकि डेटास काफ़ी हैवी वाले आने वाले हैं, जिसकी वजह से आगे का सेंटिमेंट्स और जो सर्कमस्टेंसेस है वो आ, देखा जाएगा। इसी के साथ इंडेक्स don't touch, stocks को इन दी एंड देखेंगे। Telegram का लिंक कमेंट पे है, वहाँ पे देख लेंगे। चलिए मिलते हैं अनदर एनालिसिस में। Thank you.